नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नम्रता। इस वक्त की बड़ी खबर कर्नाटक से आपको बता दें, कर्नाटक के मुख्यमंत्री होंगे सिद्धारमैया। पिछले काफी वक्त से ये माथापच्ची चल रही थी, लेकिन अब ये सारी अफवाहें दूर हो गई हैं कि डी शिवकुमार मुख्यमंत्री हो सकते हैं। आपको बताते चले, बहुत दिन से इसको लेकर खबरें थी, लेकिन बाजी मार ले गए हैं सिद्धारमैया। बताया जा रहा है राहुल गांधी से उन्होंने मुलाकात की और उसके बाद ये फैसला हुआ है कि सिद्धारमैया ही कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री होंगे। डी शिवकुमार उप मुख्यमंत्री हो सकते हैं, ये इस वक्त की बड़ी खबर मिल रही है। हालांकि दोनों ही कांग्रेस के दिग्गज नेता हैं, दोनों का ही जनाधार है, दोनों की ही लोकप्रियता जबरदस्त है, लेकिन कहा यह जाता है कि सिद्धारमैया के बारे में जब लोग वहां पर बात करते हैं, सोचिए उनकी इतनी जबरदस्त फैन फॉलोइंग है कि सिर्फ बात करने भर से लोग अपनी चप्पल जूते उतार देते हैं, ये सम्मान में किया जाता है। दूसरी तरफ डी शिवकुमार ने कांग्रेस को वहां पर मजबूत जनाधार देने के लिए क्या कुछ किया है, किसी से छिपा नहीं है। लेकिन यह भी सच है कि डी शिवकुमार पर कई तरह के आरोप लगे हैं, जांच के दायरे में वो हैं और कांग्रेस कर्नाटक में कोई रिस्क नहीं लेना चाहती। शायद इसीलिए डी शिवकुमार को पीछे कर दिया गया है और सिद्धारमैया को आगे करके कर्नाटक का सीएम घोषित करने का फैसला लिया गया है। डी शिवकुमार के साथ एक चीज ये भी आती है कि वो साफ तौर पर कह रहे थे कि वो बागी नहीं होंगे, पार्टी उनके लिए मां है, वो कोई विरोध नहीं करेंगे। तो ऐसे में कहा जा रहा है कि बहुत हद तक डी शिवकुमार को भी इस बात का अंदेशा था। खैर, अब आपको बताते हैं वो पांच मुख्य कारण जिनकी वजह से सिद्धारमैया को इस पद के लिए चुना गया। देखिए, सबसे अहम कारण तो ये है कि सिद्धारमैया कर्नाटक के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। ऐसे में जो मूलभूत वहां के मुद्दे हैं उनको अच्छे से पता है, जनता के बीच में उनकी अच्छे से पैठ है और इसी को एक बार फिर से कायम रखा जा सकता है सिद्धारमैया को कर्नाटक का सीएम बनाकर, क्योंकि वहां की जनता इससे खुश होगी। दूसरा बड़ा कारण है सिद्धारमैया की लोकप्रियता। ये किसी से छिपा नहीं है कि सिद्धारमैया की लोकप्रियता जबरदस्त है कर्नाटक में और इसीलिए उनको मुख्यमंत्री बनाने का फैसला कांग्रेस की तरफ से लिया गया है। तीसरा कारण विधायकों का सपोर्ट। ज्यादातर विधायक, बताया जा रहा है कि 90 विधायकों ने वोट किया है सिद्धारमैया के फेवर में। और अब से कुछ वक्त पहले सिद्धारमैया का बयान भी सामने आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि ज्यादातर विधायक मेरे ही समर्थन में हैं, इसीलिए मेरे मुख्यमंत्री बनने के चांसेस ज्यादा हैं। इसके अलावा चौथा कारण यह है कि शिवकुमार के खिलाफ भ्रष्टाचार के केस हैं और कांग्रेस फिलहाल कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहती। पांचवा कारण है सिद्धारमैया का आखिरी चुनाव इसे माना जा रहा है। दरअसल सिद्धारमैया ने कहा था कि इसके बाद वो राजनीति से संन्यास ले लेंगे, लेकिन पार्टी के लिए शायद हो सकता है वो काम करते रहें। तो मान लीजिए कि कांग्रेस के वरिष्ठ नेता होने की वजह से, कर्नाटक में अच्छा खासा जनाधार होने की वजह से और अगले पांच साल बाद जो चुनाव होंगे उसको ध्यान में रखते हुए कांग्रेस ने ये रणनीति दिखाई हो और डी शिवकुमार को मुख्यमंत्री बनाने की गलती करने से कांग्रेस इस बार बची हो। हालांकि खबर यही है कि सिद्धारमैया कर्नाटक के मुख्यमंत्री होंगे, जबकि डी शिवकुमार के नाम पर जो पोस्ट मिली है वो उप मुख्यमंत्री की होगी। आप बताइए, कांग्रेस आलाकमान के इस फैसले को आप किस तरह से देखते हैं?